परशाचन का सुधार नहीं होगा उपर से जो ओर्टनाते हैं पुलिस भी दबाव में रहती है क्योंकि पुलिस भी सरकार के उसमें पर सासन या पुलिस कोई भी संग्यान नहीं लेगी तो व्यापार मंडल पुरा रियाना को बंद करेगा सासने के खिलाब हम एक आवाज उठाएंगे और बजार को पूर्ण तया बंद करने की नोबत पर लेदेंगे नमस्कार चर्किदादरी नुचैनल में सभी दर्सकों का सवागत है इस वक्त हमारे साथ काफी गणमानने लोग उपस्तीत है जो किसी ना किसी संगठन से जुड़े हुए है आज ये चर्किदादरी सहर में हाल फिलाल में जो कई तरह के मामने सामने आ रहे हैं उनी को लेकर विचारवी मर्श कर रहे हैं तो नमस्कार साथ नमस्कार सुद्नाम सुरेश कुमार पांडवानिया परदान व्यापार मंदल चर्किदादरी आज तमाम जो परदान है वो इकठा हुए हैं किस बारे यह सहर में और पुरे परदेश के अंदर यह ऐसे बुरे अलात हो रहे हैं दिन दाड़े गोड़ी कांड होते हैं आद्में को कतल आम किया जाता है लूट खसोट होती रहती है कोई किसी परकार के उनके परदीक कारवाई नहीं कर रहे हैं परशासन और नहीं सरकार कर भी है इसलिए यह हमारे गणमानने वक्ति हमारी ने wrinkles माई एक्तिवन हैं कि हम कम से कम अपना विरोध और परिफ जता सके और उनी नहीं कर सकते हैं इसलिए हम सरकार से और परसासनं से मांग करें कि इनको तुरंत परवाव से गरबतार किया जाए और कड़ी से कड़ी सजा दी जाए ताकि आगे ये आगर उसला इसी परकार से बढ़ता रहा है तो ये बेकाबू हो जाए गए इसलिए हमने ये मीटिंग उलाई है और मीटिंग के अंदर हमने यही फैसला दिया है कि आगर परशासन किसी परकार की कोता ही बरतेगी तो हम बजार को भी बंद करने पर उतार हो जाएंगे और आनी सितकाल के लिए दर्ना परदसन भी जारी रखेंगी सर्की दाधी परसनली बात कर रहे हैं तो इसके अंदर तो बहुत ज़्यादा एक सवा महीने के अंदर चैर मर्ड सत्यावी दो दन पहले बालगमी बस्ती का लड़का 17-18 साल का होगा लगवागे नी उसको सरयाम दाड़े मार के दाड़ियों के दर फैंक दिया गाया नी तो इस परकार से इनके उसले बुलन होते रहेंगे तो आम जन्मानस का क्या होगा मेरे को लगता है कि परसासन सूस् में कल आसी में एक शोरूम पर गोली मार के हत्या करती गई हिरोंडोगा शोरूम था और यहाना वयापार्मंडल ने उसके लिए वाज उठाई है और हर जेंगे जो वयापारियों पर यह अत्याचार फिरोती गोली कांड यह हो रहे हैं इनके उपर परसासन को और सरकार को द्यान देना चाहिए देगी परदान जी का कहना है कि एक सवाएक महिने के अंदर लगबक चार हत्या कांड चर्की दादरी में हो चुके हैं और इस तरह की इस तरह के जो मामले हैं वो रुकने बेहद आवशक है क्योंकि आने वाले समय में आने वाली जो पीड़ी है बाई बिल्कुल फिलाल तो आलात खराब हैं पूरा अर्यना में हर रोज कोईने कोई घटना ओती रहती है वपारी बिल्कुल इस बात से प्रेशान है और हम तो यह चाहते हैं कि सरकार वपरशाशन कोई कड़ा कदम उठाए ताकि जितने भी गुंडागर्दी और जितने सब्बंद होने चाहिए हम तो यहीं करते हैं पारमंदल की तरफ से ताकि परशाशन कोई ने कोई कारवाई करे और सरकार भी यह परशाशन है कोई ठोश कदम तो उठाते नहीं है एक दो पकड़ लिए जो अपरादी थे वह उनको भी जो अपरादी है इनको पकड़ना चा हो चुके हैं जी जी आपका नाब माविर कोशिक शीनियर स्टीजन का मैं परदान हूं और यहां पर दादी के इंदर ऐसी एवेस्ता फैली हुए परसासन नाम की कोई चीज नहीं रह रही और परसासन का कोई कंट्रोल नहीं है गुंडे सर्या मैंने यो लेके घूम रहे है अब गुंडे जब घूमते हैं तो परसासन का काम नहीं है कि उनको चेक करें इनकी क्या करवाई करते हैं कोई भी आदमी शक्योर नहीं है कोई भी आदमी अपना यह कही नहीं सकता अग्भी इसको अराम से घर चला जाएगा घर पहुंच जाएगा क्योंकि हर समय खत्रा ब परशासन बिल्कुल नादार्द रहा है एक दफा अखवारों में आ जाता है इसा हो गया दुबारा फिर मामला ठंडा बढ़ जाता है सही कारवाई हो जाए तो आगे से यह गटनाएं होएं नहीं पुलिस पुरी पुरी तरह से परशासन नादार्द है इसकी कोई की कोई वन और ऐसी ऐसी काम हो दे सहर में चार मंडल हो गए एक सो मिने के वित्तर फिर भी लोगा परशासन की आख नहीं खुल रही है जी नमस्कार जी पावलाल सेनी दादरी वेपाड मंडल का मेंबर और दादरी में परशासन से यह कहना चाहूंगा कि जितने भी कतल हो रहे हैं और जितनी भी लापरवाई से खून वगेरा हो रहे हैं यह सारी परशासन की लापरवाई है और मैं आपने शीयम साहब से भी यह कहना चाहूंगा कि सटोंग पहसरन जब तक नहीं लोगे जब तक परशासन का सुधार नहीं होगा तो पुलिस की कहा लापरवाई हुई इसमें पुलिस की लापरवाई यह है कि उनको तुरत ऐसा नॉर्मल मुकदमा दरज करके उनको अंदर ठोक देते हैं फिर उसको मैने भी दिन पाद फेर बार आ जाते हैं परशासन की लापरवाई है यह इस ट्रॉंग फैसला कोई पर परशाजन की तरफ द्यान नहीं दे रही है अगर द्यान देती तो ऐसे केस दादरी में हो रहे हैं और हमारे सीम साहब से भी यह कहना चाहूंगा कि आसी में पारी की गलत्य हुई है वह बहुत बड़ा गलत है सारी निगामें सीम साहब के फिर भी गड़ पर हो रही है द्याल के परो और हमारे शीन तो परासाजन नाम की कोई चीज नहीं है क्योंकि परसासन नॉता तो इन द서 तत्व और रख लृम या थे यह ना फंट फोपते ज SUBSCRIBE दो बार हैज है जैसे मोद आथ की आथ तुरंत फैसले करें, जैसे दो साल का अब नया कानून बढ़ा है, तीन साल में फैसले हो जाए करेंगे, तीन साल गया, इनके तीन महिने में फैसले होने चीए, हम तो सरकार से मांग करते हैं, और परसाशन से, इन क्यों भी ऐसी सजा मिले, ताकि या ग परसे जो ओर्डर आते हैं, पुलिस भी दबाव में रहती है, क्योंकि पुलिस भी सरकार के उसमें चलती है, में समस्या तो सरकार की है, सरकार अगर पुलिस को ओर्डर देगी, तो पुलिस की क्या इमत वह नहीं करेगी, उपर से परसाशन तो जबी काम करेगा, जब सरकार काम करेगी परसाशन की भी कमी है और यहां की पुलिस की भी कमी है लेकिन पुलिस की कम है परसाशन की जादा है उपर से जरकार की जी अच्छा बल्राम जी अगर एक बात बताएं अगर चर्की दादरी में इसी तरह से हत्ता कांड का मामला अलगातार जारी रहता है तो फिर ऐसा में तो व्यापार मंदल जो है जो मोची जो आदमी है उमिलकर क्या कदम उठाएंगे अधिया टिस्ट गुपता जोगिरो तक नवाशी उनको यहां के जो यह सब्सेट करा और उन्होंने यह का है अगर परसासन या पुलीश कोई भी संग्यान नहीं लेगी तो व्यापार मंदल पूरा रियाना को बंद केगा प्रशासने के खिलाब हम एक आवाज उठाएंगे और बजार को पूर्टाया बंद करने की नौबत पहले आदेंगे कुछ समय पहले की बाते हैं कुछ साल पहले की बाते हैं चोदरी बन सेलल के मुख्चे मुंतरी टाइम में यहाँ एक शमारों के बैड उलीमेंट बदमाशी एक तुछ तौदरी बन सेलल मुक्चे मन्तरी होते हैं उसने सर्फ एक ही बात कही थी कानून अपना काम करें जब तक इस परकार के फैसले नहीं लेगा सरकार यह नहीं कर बई कानून अपना काम करें तब तक यह जातियां होती रहें किया आप अधिकारियों से भी इन मामलों को लेकर मिलेंगे? नीच, समय समय अधिकारियों से मिलने का विर उनको टायम देने का लेकिन अगली बात के उपर विचार करने वाड़ी बात है जो मर्डर हो जाते हैं उनकी गुत्थी सुन जी वी जाती है लेकिन उससे आ गेरे जो क्रिमलल टाइब के आदमी हैं उनका कोई इसाब किताब नहीं है बाती में वो फेर आगे ही दो डंग आगे साल ये फेर करती है ये खुड़का ये बाती है तो ये अपराद रोगना बहुत जरूरी है जी परदान जी क्या अधीकारियों से बिला जाएगा और जो हालात बने हुए हैं उसके बारे में उगत कराया जाएगा और मुख्य मंत्री को भी पत्र लिक्या जाएगा कि चर्खी दादरी जिला परचासन से मिला जाएगा अवगत कराया जाएगा गयपन दिया जाएगा अगर हालात सामाने नहीं होते हैं तो जल्द ही चर्खी दादरी का बजार बंद किया जा सकता है इसके लावा केवल चर्खी दादरी का बजार ही इस हर्ताल से परभावित नहीं होगा बलकि पूरा हर्यान हर्ताल से परभावित हो सकता है इन्होंने साफ साफ कहा दिया है कि चर्खी दादरी जिला परसासन की कहीं ने कहीं लापरवाई ही है इसी के कारण इस तरह से लगातार मामले बढ़ते जा रहे हैं चर्खी दादरी नूचरल के साथ जुड़े रहें खबरों का सिलसिला जारी रहेगा